इस वीडियो में हम बात करेंगे कि भैया मैं नोट्स कैसे बनाऊं dsa के, java के या फिर किसी और टॉपिक के। तो इस वीडियो में आपसे कोई भी किताबी चीजें शेयर नहीं करूंगा कि ऐसे बना लो ऐसे बना लो, मैं आपको अपने नोट्स के थ्रू समझाऊंगा कि आप ऐसे नोट्स कैसे बना सकते हो। ठीक है, परफेक्ट है। अब देखो, अगर मुझे dsa के नोट्स बनाने हैं, मैं आपको दो नोट्स दिखाऊंगा, dsa के और AWS के। AWS के क्यों? क्योंकि देखो, आपको लगता होगा कि मैं नहीं पढ़ता इतने एक्सपीरियंस के बाद, 6-7 साल एक्सपीरियंस के साथ, लेकिन मैं, मैं भी पढ़ता हूँ। मेरे पास AWS डेवलपर का सर्टिफिकेशन है, लेकिन मुझे सोल्यूशन आर्किटेक्ट का करना है। बहुत काफ़ी बड़ी बात है मेरे लिए, लेकिन मुझे करना है। ठीक है, अब देखो, मैं दोनों के आपको दिखाऊंगा। जब मैंने dsa किया था तब मैंने कैसे बनाए थे, ए, मतलब कुछ साल पहले, और अभी मैं कैसे बना रहा हूँ। तो चलो dsa से स्टार्ट करते हैं। अब एक क्वेश्चन आप कर रहे हो मान लो, तो एक क्वेश्चन ये हो गया path from a root node. हालांकि ये क्वेश्चन मैंने 2-4 साल पहले सॉल्व ही किया होगा। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अगर आप dsa पढ़ना चाहते हो या फिर java Full Stack पढ़ना चाहते हो इन डेप्थ डिटेल में, जैसे मैं पढ़ाता हूँ वैसे, तो आप क्या करोगे, ये लाइव सेक्शन में आपको जाना है। या तो आप java पढ़ना चाहते हो, Java full stack, Docker, Kubernetes, HTML, CSS, ये सारी चीजें, तो आप ये स्पार्क 2.0 में एनरोल कर सकते हो। ठीक है, 3450 का कोर्स है, 6 मंथ तक चलेगा, 6 से 7 मंथ तक। अभी ऑफर चल रहा है, आप अभी एनरोल करो। यहाँ से हम बहुत बढ़िया बढ़िया प्रोजेक्ट भी बना रहे होंगे, यहाँ पे Swiggy, Hotstar, Jio applications and all, एक बार जाके जरूर चेकआउट करना। अगर आपको पढ़ना है dsa तो आप यहाँ जाके इस बैच में एनरोल कर सकते हो। ओके, लेकिन जब मैंने रिवाइज किया तो उसके नोट्स में कैसे बनाया आईपैड में। ठीक है, अब देखो, अब आपका दूसरा क्वेश्चन आएगा कि भैया आपके पास तो आईपैड है, आप ले पा रहे हो, हमारे पास नहीं है। तो मैं आपको एक बात बताऊं, मैं हमेशा से आईपैड थोड़ी ना मैं अफोर्ड कर सकता था। मेरी pocket, I am belong from middle class family, right? तो इतना सारा पैसा खर्च करना एक डिवाइस में मेरे लिए पहले ये नहीं था, एक रीजनेबल चॉइस नहीं थी। और एक स्टूडेंट को अगर आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है, आपके मम्मी पापा दिलवा सकते हैं कोई ना विदाउट हेजिटेशन के, जहां उनको कंप्रोमाइज ना करना पड़े, तो आप ले लो। फालतू में मम्मी पापा को जाके परेशान मत करना कि देखो ये भैया नोट्स बना रहे हैं इसमें तो आप मुझे भी दिलवा दो, ये थिंकिंग मत रखना प्लीज। ठीक है, मैंने भी ढेरों कॉपियों में नोट्स बनाए हैं जो विदाउट पन्ने की होती है, जिसमें लाइन नहीं होती ना, विदाउट पन्ने कह रहा हूं मैं, विदाउट लाइंस होती है ना, उस कॉपी में मैं बनाता था, क्योंकि मुझे फेयर पेज में लिखना अच्छा लगता है और वो साफ होता है और क्लियर होता है। तो दो पेन लेना, दो तीन पेन लेना, और जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ आपको कॉपी में लिखना है। ठीक है, अब देखो क्वेश्चन की हेडिंग लिखी ताकि जब भी मैं रिवाइज करूंगा, देखो dsa के सारे क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं है, जहां आपको लगे इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यू में आ सकता है, आप करोगे ना क्वेश्चन तो आपका सिक्स सेंस काम करने लग जाएगा। तो ये क्वेश्चन आ सकता है मुझे लगा, तो मैंने यहाँ पे छाप दिया। कैसे छापा नहीं, मतलब ये क्वेश्चन क्या कहना चाहता है कि भैया अब देखो क्वेश्चन सिर्फ इसको मत लेना, आप कोई भी क्वेश्चन ले लो, एग्जाम्पल के तौर पे समझा रहा हूँ।
दे रखा है तो मुझे सम बताना है कि ऐसे पाथ बताना है जो फिर रूट से स्टार्ट होगा और ज़रूरी नहीं है कि लीफ तक जाए, तो वो पाथ बताना है कैसे होगा। अब देखो जब क्वेश्चन, अब मैं भी आपकी तरह बच्चा होऊँगा तो मुझे नहीं समझ में आ रहा होगा उस टाइम पे कैसे करना है, तो मैंने भी अपने अप्रोचेस लिखे। ऐसा नहीं कहीं से तुम्हें देखना नहीं है, कहीं से अपनी भाषा में लिखना है। तो देखो एक और मैंने ट्री लिया कि इसका 38 है, तो कैसे चलेंगे कि देखो भाई टेन प्लस ट्वेंटी एट एक ये पाथ ही हो गया, तो अब देखा तुमने ये हो गया, तो देखो टू ट्वेंटी एट और टेन प्लस थर्टीन फिफ्टीन, दोनों पाथ तुमने यहाँ पे लिख रखे हैं, हाँ अपनी अंडरस्टैंडिंग के लिए ऐसे तुमने लिख देने हैं। अब रिकर्जन के तौर पे जनरली जब हम रिकर्जन पढ़ते हैं और जब तो मुझे ये कंफ्यूजन होती थी कि भाई अब जो मेरा यहाँ पे सम जाएगा, करंट सम जाएगा, वो हर बार बदलेगा। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख भी रखा है कि यहाँ पे एक डाउट होगा कि करंट सम की वैल्यू अपडेट कैसे होगी, अपडेट कैसे करेंगे, क्योंकि ऑब्वियसली ना हम एक लेवल के साथ साथ करंट सम की वैल्यू घटाते जाएँगे बढ़ाते जाएँगे, तभी तो हम ये चीज़ कंप्लीट कर पाएँगे और उसको हम रिजल्ट में ऐड कर पाएँगे, राइट। क्योंकि देखो मान लो अगर मैं 2 पे आ गया तो मैं यहाँ से जाऊंगा और मुझे नहीं मिला सम तो मैं 2 हटाऊंगा ना। हाँ, तो देखो मैंने वही लिख रखा है कि करंट सम एक लोकल वेरिएबल होगा स्टैक में, तो हर जब एंड जब मैं मेथड कॉल करूंगा तो हर एक न्यू स्टैक के साथ उसकी वैल्यू चेंज होगी। तो मुझे यहां से पता चल रहा है कि हाँ भैया मैं कहना क्या चाहता हूं। तो ऐसे ही आप अपने थॉट प्रोसेस में इसको कॉपी मत करना। देखो दोस्त, आप किसी को कॉपी करके नोट्स नहीं बना सकते, मैं आपको सिर्फ तरीका बता रहा हूं बनाने का। ओके चलो आ जाओ। अब मैंने सोल्यूशन लिख दिया इसका कि भैया ठीक है, मैंने ऐसे सोल्यूशन मारा कि देखो लेफ्ट कॉल करवा दिया, राइट कॉल करवा दी, कुछ नहीं, बस इसका मैंने हैंडी रखने के लिए कि जब मैं जाऊंगा इंटरव्यू देने के लिए तो इनको मैं रिवाइज करता जाऊंगा। देखो हमेशा जब आप इंटरव्यू में जाओगे या पेपर देने जाते हो तो क्या करते हो, हालांकि हम पेपर में तो पूरा रिवाइज करके जाते हैं, लेकिन एट अ टाइम पे जब 5 मिनट के अंदर आप जा रहे होते हो तो आप देखते हो ना, अरे यार वो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट था, खटाक से एक, एक बार रिवाइज कर लेता हूँ। तो इंटरव्यू भी ऐसे ही होता है, हम इंटरव्यू जब देने जाते हैं तो हम पूरा सब कुछ रिवाइज नहीं करते। और आपको लगेगा रिवाइज करना भैया मैं रटने की बात कर रहा हूँ, नहीं, मैं लॉजिक की बात कर रहा हूँ कि इसमें मैंने कैसे बनाया था। तो अगर उससे मिलता जुलता क्वेश्चन आ गया तो बढ़िया बात है, नहीं आया तो मैं अपने मन से बनाऊंगा, इतने सारे क्वेश्चन कर रखे हैं मैंने। हाँ, अब देखो ये तो हो गया। अब जैसे मैंने दूसरा क्वेश्चन भी आपको बताऊं कि एक शूडो पैलिंड्रोम है, ये वाला क्वेश्चन करना है, बढ़िया है, तो ये भी मैंने ऐसे ही कर रखा है कि देखो एक सोल्यूशन इसका क्या है कि एक देखो पैलिंड्रोम बनता कैसे है, मैंने खुद से कर रखा है कि ये क्वेश्चन कैसे है कि नोड को रीअरेंज करके पैलिंड्रोम बना सकते हैं। जैसे कि 2 3 3 3 है ना, तो मैं ऐसे लिखूंगा इसको 2 3 2 तो बन जाएगा पैलिंड्रोम। ऐसे ही मैंने बोला बनता कैसे है, ये 1 2 1 3 2 एक पैलिंड्रोम है। तो मतलब साफ है कि कोई भी वैल्यू को एक बार आना है और कोई भी एक वैल्यू को दो बार आना है, ठीक है, एक बार और दो बार, मतलब साफ है। तो देखो अगर मैं एक सेट ले लूं, मैंने बोला अगर मैं एक सेट ले लूं तो अगर मैं उसमें जहां मेरे को वैल्यू रिपीट होगी मैं रिमूव कर दूंगा, और नहीं होगी तो सेट में वैल्यू होगी। तो जैसे 2 3 3 वाला करो, 3 रिमूव हो जाएगा, 2 बचेगा, तो मैं यानी कि पैलिंड्रोम बना सकता हूं मैं। एक और इसका एक बिटवाइज हो जाएगा जिसमें एक्सोर लगता है तो बता रहेगा।
तो देखो ये तो रहा कि मैं आपको बता रहा हूँ dsa के कैसे नोट्स बनाना। आई होप आपको परफेक्ट आइडिया लग गया होगा कि ये सॉल्यूशंस का लॉजिक लिखना। देखो मैंने इसमें कोड भी ऐड नहीं किया है, है ना। तो ये सॉल्यूशंस का लॉजिक लिखना और उसका कोड लिखो या मत लिखो, लेकिन मैं हमेशा लिख लेता हूं क्योंकि हैंडी रहता है, ठीक है। चिपका दो कोड को, वो बहुत जरूरी है। आप अपने कॉपी पेन से, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ये सारी भाषा तो आप लिख सकते हो अपने आप, ये लिख सकते हो ना, और जैसे मैंने कोड लिखा है वैसे आपको लिखना है। I hope you are getting it, है ना। अब वो आपको कॉपी पेन से लिखोगे तो और मजा आएगा। अब बात करते हैं नॉर्मल सब्जेक्ट के नोट्स कैसे बनाने हैं भैया। तो देखो मैं आपको AWS के नोट्स दिखाता हूँ। तो नॉर्मली मैं आपको सिर्फ एक सर्विस पढ़ाता हूँ, ठीक है, AWS की, आपको पता लग जाएगा। आ, ये तो आप नहीं समझ में आएगी आपको। हाँ, क्लाउड फ्रंट देखो, जनरली एप्लीकेशन जब हम डिप्लॉय करते हैं तो हमारे एप्लीकेशंस में डिले होता है, ठीक है, हमारी एप्लीकेशंस में डिले होता है। मतलब मान लो कि मैं इंडिया में हूँ, कोई मेरी एप्लीकेशंस को, मैं, मैं बैठा हूँ बैंगलोर में, तो मेरी कोई एप्लीकेशंस को एक्सेस कर रहा है टोक्यो से या फिर यूएसए से, तो इतना बड़ा डिस्टेंस ट्रेवल करना एक, एक, एक रिक्वेस्ट के लिए बहुत ज़्यादा मतलब डिले होगा और मुझे डिले नहीं चाहिए। लेकिन आप, आ, हमारी देखो अब मैंने कैसे बनाया कि if user in Tokyo and application running in Mumbai reason then we will face a high latency, यानी कि डिले होगा। Then we can solve this problem by deploying application in a different location. Obviously एक ये सोल्यूशन है। अगर मैं ऐसे ही सॉल्व कर दूंगा तो मैं AWS के पास क्यों जा रहा हूं, है ना। तो देखो AWS came up with the service that called cloud front. ऐसे आपको दो पेन यूज कर लेना ताकि आपको सर्विस का नाम अलग से पता लग जाए। <laughs> AWS के नोट्स नहीं बना रहे होगे आप, आपको अपने टॉपिक के नाम पता लग जाए, जैसे डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम के बना रहे हो, कंप्यूटर नेटवर्क के बना रहे हो, है ना, अब आप या फिर java के नोट्स बना रहे हो, तो ऐसे ही बनाने हैं। अब देखो एवरी रीजन AWS है एज लोकेशन, तो ये मैंने थोड़ा अलग पॉइंट में लिख दिया ताकि मुझे पता रहे मैं जब रिवीजन करूंगा कि भाई ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो एज लोकेशन क्या होती है, अब देखो मैंने डायग्राम भी ड्रॉ कर दिया कि अगर एक कोई टोक्यो से कर रहा है, कोई आयरलैंड से कर रहा है, कनाडा से कर रहा है, सिडनी से कर रहा है, तो हर एक के पास एक एज लोकेशन होगी। तो यहां से एज लोकेशन चलती कैसे अब अभी देखो कैसे चलती है। This edge location cache the data and completely managed by AWS। मतलब मेरे मुंबई लोकेशन से जहां मैं हूं, EC2 मेरी मशीन चल रही है, EC2 मतलब सर्वर चल रहा है, तो ये कैश कर देगा, ये कैश कर देगा। तो इससे क्या होगा कि भैया आपका डिले बहुत ही कम हो जाएगा। तो आई होप देखो मैंने सेम वही चीजें लिखी हैं। This help to give a low latency, this cloud front use a CDN। अब आपने जब वेब डेवलपमेंट में पढ़ रहे होगे तो आपने CDN पढ़ा होगा कि कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क होता है, उसका यूज करके डेटा को कैश करता है। अब डिपेंड करता है, देखो मैंने यहाँ पे भी लिखा होगा cloud front caches real time और डायनामिक डेटा, कोई भी डेटा स्टैटिक डायनामिक डेटा कर लेता है। तो ये मैं आपको क्यों दिखा रहा हूँ, देखो मैं इसलिए दिखा रहा हूं ताकि आपको आइडिया लग जाए कि आपको नोट्स कैसे बनाने हैं। अब मुझे एक बात बताओ, अब मुझे कभी भी क्लाउड फ्रंट पढ़ने की जरूरत है, मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूं और जहां पे लिखा गया है कि AWS पूछेंगे, तो अब मुझे जेन्युइनली बताना, क्या मुझे पूरा रिवाइज करने की जरूरत है या फिर मैं ये शॉर्ट्स नोट्स रिवाइज करके AWS का सोल्यूशन आर्किटेक्ट का पेपर दे सकता हूँ, क्योंकि मैंने सारी मेनली मेनली चीज़ें लिख दी हैं, या फिर मैं इंटरव्यू देने जा रहा हूँ, ऑब्वियसली मेरे एक्सपीरियंस पे बहुत ज़्यादा पूछेंगे, सिस्टम डिज़ाइन पूछेंगे, DSA पूछेंगे, और मेरे से जो मेरे प्रोजेक्ट हैं वो पूछेंगे, स्प्रिंग बूट मैं फुल स्टैक हूँ तो वो चीज़ें पूछेंगे, और AWS भी पूछेंगे, मतलब हमारा इंटरव्यू चलेगा बहुत देर तक। तो अब मैं इतनी सारी चीज़ें मुझे कवर करनी है तो कब तक करूँगा भाई? तो इसलिए नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है और हैंडी रखना उन नोट्स को बहुत ज़रूरी है। तो आई होप इस वीडियो से मैंने आपकी बहुत हेल्प की होगी। अगर ये DSA के नोट्स ऐसे आपको चाहिए कि भैया एक बार मुझे पीडीएफ दिखा दो आप कैसे बना रहे हो, तो मैं भी उसी तरीके से बना लूंगा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप जाके एक बार ज़रूर देखो, ठीक है। और आई होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर अच्छी लगी वीडियो तो सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को कर देना लाइक, ठीक है। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर Telegram ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप ज्वाइन कर लो। अगर मुझसे कोई बात करनी है तो वहां पे आप पोस्ट कर सकते हो, ठीक है, कोई भी बात हो, ओके।